असलावलेकम दोस्तों उमीद करता हूं कि आप सब खायत फिरेट से होंगे दोस्तों मोसम काफी अच्छा हुआ हुआ है इसलिए हमारी सारी मुर्गी यहां पर जो गंत था मिट्टी की कुछ में नहा रही है यह दिखें फैंसी मुर्गा यह ब्लैक वाली चूजी जो माशाल यह दूसरी मुर्गी जिसके चूजा मर गया था हुआ है वाइट वाली अपने पांच चूजों के साथ अच्छा वाइट वाली जो मुर्गी है तो यह कुछ हद तक बिमार होगी है इसको मैंने मेडिसन दी हैं थोड़ी सी तप जाकर ठीक हुए लेकिन प्रापर ठीक नही चूजों के साथ यह मुर्गी होती है और दिन में थोड़ा टाम के लिए चूजे उस मुर्गी के पास चले जाते हैं तो यह एक फायदा होता है दो दो मुर्गी होने का कि अगर एक बीमार हो जाए तक कोई नहाए दूसरी चूजों की की चेर का लेती है अच्स तो यहां पे उसके ना पाउ में विंक्स पड़े में हैं जजर नहीरी के दुर गही है यह देखिए और यह रेखिए एक बन्दे ने मुझे एक मेल लेके मुझे प्रेखिए मेरे पास मेल कुड़ियें काफी थी तो उसके साथ एक्सचेंज करा ली थी मैंके साथ अब बाकी देखते हैं कि हमारी बॉक्सिस में कितने बच्चे हैं इतर तो अलम्दुलिल्ला से तीम बच्चे हैं दोस्तों यार जादा उपर हम नी जाएंगे इस विडियों का हालत देखें आप लोग इन्होंने उड़ जाना इस तैब इनको कर देते हैं बन यार जो मुर्गी अंडों पर बिठाए थी ना उसका बहुत गंदा रिजल्ट हुआ एक तो यह हुआ कि इन सब में वाइरस आ गया अब वाइरस कैसे आया बच्चा ना मेरे छोटे वाले मुर्गी को असील को उठाकर ले गया यहां से और उसमें उसको को लड़ा दिया दूसरे किशियों और मुर्गे से जिसमें थे आप वाइरस और बिमारी आगी और साथ इसार जो मुर्गे कुरु को बैटी भी ती ना हृए पर नहीं भासतोगा आप पहुकंगों जोजे पाले को मैंको भी दिखाता हम यहां के उसको मैंने बिठाया था आप कर लोगों को विडियो में दिखाया था मैंने यह व्रक्षा केमें लेकिन इसको यह नहीं पता कि इसके इंडे खराब है हैं क यह भी खराब था यह भी खराब है की टोब आसे मुझे तो मैंने इनbayले टी तो मैंने केंडल की थी कल उससे मुझे पता चल गया और दूसरा क्या मैंने इनको हला के दिखा यह सारे हीड़े थे इस अंडे की सिवा अब यह सारे इंड़े यहां से उठा लेते हैं क्योंकि मुर्गी वैसे एपनी लेहनत वेस्ट करेगी इन सब पे सोरी यार यह खराब हो गया है इसमें तुम्ह अब मैंने सोच है इसको एक इंड़े पर बैठे रहने देते हैं साथ साथ इसकी दवाई करते रहेंगे जब यह बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो एक अंड़ा हैज कर लेगी उसके बाद देखेंगे और कोई चूजों का इसके लिए इंतिजाम लगा देंगे यहार इतने की किमती कीमती अंड़े थे इसमें हमारा मुश्का बलड लाइन से भी एक था ब्राउन मुर्गी तो जिसके साथ लगसानी मुर्गी करासा वो अंड़े भी खराब हो गए और जो इसके पास एक नॉर्मल सा असील था यह डिखें इसमें मुश्का लिखा वाई क्वीन मुश् वो असील नॉर्मल है मतलब इतना खास नहीं है वो मैंने बाहर से कहीं से लिया था तो वो इतना खास रगड़ा नहीं है उस पर यह बैठी और उसमें चूजा भी बन रहा है तो लेकिन चलें कोई बात नहीं होता रहता है इक से रुकात यार काफी जादा गर्मी होने के व अबजाब नहीं करता है अगर कोई और कलर होता तो इसमें बड़ी जल्दी जजब हो जाती है वाइड कलर में जजब नहीं होती इस विजए से इनकी छट ठंडी रहती है तो यह सुफेज हुना यह कुछ थोड़ी बहुत ट्रिक्स हैं जिन से थोड़ा बहुत कर्मी से दो से तीन दिर मैंने मुखलिफ किसम की द्वाई इस पर यूज़ किया तब जा कि यह थोड़ा सा बिक्तर हो गया तो अभी भी थोड़ी सी इसको द्वाई देनी है जब यह बिल्कुल सेट हो जाएगा ना तो फिर इंशाला फिर मजाएगा खैर यार यार दिए बोसका ज अब ना उसका बहुत है और उसके के पीछे हमारी जो चीनी मादी है ना उसमें क्रूप कर लिया उससे सिर्फ चार अंडे दिया और क्रूप को गई तो अब उसके पास मैं एक अंडा रख आ है उसंडे पर बैठेगी यार तुम क्यूं बहो रहे हो इतना यह इसको डेखके तो यार इसके पास अंडा रख है अंडे पे थोड़े दिर बैठती है फिर उड़ जाती है फिर इंशाला जब इसका बिल्कुल पका होगा इसे वह चार अंडे दे देंगे और ये चूजे हैच कर लेगी अचार यार जी सप्राइस की मैं बात कर रहा था ना वो ये है ये देखें नई मुर्गी ने चूजे हैच नहीं किये आपको पता ये मुर्गी कुडुक होगी थी हमारी अब ये वाली मुर्गी कुडुक होगी थी इसके अंडों में से चूजे भाई नितों चूजों को माह वापस का आँ है है इसके बात प्रया नहीं वैसे भी चूज़े बड़े हो गए अब कुछ हैं तक चूज़े खुदी मा को छोड़ेंगे लेकिन मैंने का चलो चूज़े खुश तो होंगे क्योंकि बिचारी के पीछे बहुत भागते थे और इनको बिल्कुल भी लिफ नहीं कराती थी और जाली खुल दी नहीं तो इन दोना में से एक मुर्गी का हशर नशर हो जाएगा फैर यार इसके चूज़े देखें आप इसके चूज़े ने भी बड़ी शिकानी कर दिया इसमें से नहीं एक चूज़ा ये देखें अगर आप इसकी हालत देखें नहीं इसके सर पे चोट ह यह वले जो चूज़े नहीं इसने सबसे की लड़ाई और लड़ाई के बाद अब इसने जाद़ा तर चूज़े जो हो जो है जिए बेटाव जैसे बहुत जादा दरदो लूरी हो अब इन्हों हुआ इन्होंने लड़ना शुरू कर दें जो बहुत देंजरेस बात है और ये वाले दो चूज़ें ये भी इनके साथ लड़ते हैं तो यार गड़ाई से ने रूपने के लिए कुछ करना पड़ेगा इतना फुला पिंजरा होने के पावज़द अगर ये लड़े हैं तो फिर तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा इसता इसता जैसे जैसे बड़ यह दिया है खुर खुर सारा कुछ गायब है कि तुमें इच्छे तरीकी से देखें हैं लोगों कवर करके बैठी लिया है और देखें लगभी माशाला कितनी हैल्दी लेगे अच्छा बिमार परिंदा ना दिखी जाता है वह जीब सा दिख रहा होता है लेकिन जो थोड़ इन्शालला यही मुर्गी है जिसने थोड़ सी उमीड लगाई है कि कोई दो चार चुबजर निकाल देगी बाकी तो कोई निकाल नहीं रही सारी आपको आज का व्लाग अच्छा लगा हुगा है व्लाग अज्छा लगा है तो व्डियो को लाइक कर दें चैनल को सबस्क्र क्या देखना चाहेंगे यार अभी मैंने बहुत चीज़े लानी थी और परिंदे लाने का सोच रहा था चूजे लाने का सोच रहा था कुछ बटेर लाने का सोच रहा था कुबूतर वगयरा सब कुछ लेकिन यार क्या हुआ है एक दम से इन में बिमारी यह आई है और यह आपना बहुत क्या रखिएगा अल्हाफेज